अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब लोग? यकीनन ठीक होंगे, हम लोग भी ठीक हैं। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि इस वीकेंड पे हमने क्या क्या किया और क्या हमारे साथ बुरा हुआ। रहिएगा मेरे साथ वीडियो के अंत तक, फिर आप लोगों को पता चलेगा। ले जी, मैंने बनाई थी कढ़ी, तो मैंने सोचा थोड़ी सी रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ आप लोगों के साथ, लेकिन फ़िलहाल सिर्फ थोड़ी सी शेयर करूँगी। आगे इंशाल्लाह मैं किसी दिन आपके साथ मुकम्मल रेसिपी शेयर करूँगी। ले जी, मैंने मसाला भून लिया और उसके अंदर अब मैं डालूँगी दही और बेसन को मिक्स करके। तो मैंने इस बीटर से मिक्स किया और जब मैं मिक्स कर रही थी तो मुझे याद आया कि हमारी अम्मी जो हैं वो इसे मदानी के साथ मिक्स करती थी, उसके बाद फिर उसे छानती थी और फिर डालती थी कि कोई ना कोई गुठलियाँ ना रह गई हों बेसन की। लेकिन हमारी ज़िंदगियाँ कितनी आसान हो गई हैं ना। चलिए जी, इसके साथ मैं आप लोगों को याद दिलाती जाऊँ कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली इस तरह की मज़ीद वीडियोस मिलती रहें। और बेल का बटन तो आपको हमेशा की तरह पता है, आप लोगों ने बिल्कुल भी दबाना नहीं भूलना। और कमेंट सेक्शन में आके मुझे लाजमी बताना है कि आपको मेरा आज का vlog कैसा लगा। चलें जी, फिर से थोड़ा सा कढ़ी के बारे में बता देती हूँ। लें जी, मैंने बेसन और दही की लस्सी बना ली थी तो मैंने डाल दी इसके अंदर। आपको यहाँ पे एक टिप भी देती जाऊँ कि जब कढ़ी के बनाने के लिए हम लोग डालते हैं तो वो बॉयल आके हमेशा बाहर गिरती है, तो आप उसके लिए ये क्या करें, पहले थोड़ा पानी डाल के तो उसे बॉयल आने दें। जब अच्छे से बॉयल आ जाए तो फिर बाद में जितना आपने पानी डालना है वो डाल लें, तो इससे ये कि वो बाहर नहीं गिरेगी ना। तो मैंने भी ऐसे ही किया है। ये देखिए, पहले मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और जब ये अच्छे से बॉयल आ गए तो अब मैंने ज़्यादा पानी जितना भी डालना है डाल लिया और अब अच्छे से मैं इसे पकाऊंगी। तो अब ये है कि मुझे टेंशन नहीं होगी कि ये उबल के बाहर ना आ जाए। चलें यहाँ एक और बात शेयर करते चलते हैं अपने बचपन की भी आपके साथ। अम्मी जब कढ़ी बनाती थी तो हमें कहती थी ये पास बैठ जाओ और चम्मच हिलाते रहो ताकि ये बाहर ना गिरे। और पता नहीं क्या होता था कि पास बैठने के बावजूद भी कढ़ी बाहर गिर जाती थी और हमेशा अम्मी से डांट पड़ती थी कि ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਲ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀ फिर भी ਡਿੱਗ गई है बाहर। खैर बाहर मौसम बहुत अच्छा था तो मैंने सोचा आज कढ़ी बनाई जाए। और कढ़ी क्योंकि मैंने काफ़ी अरसे से बनाई भी नहीं थी तो इसलिए मैंने सोचा कि कढ़ी बना ली जाए, मौसम भी अच्छा है। तो मेरी कढ़ी जो तकरीबन पक गई थी मैंने साइड पे किया और साथ में मैंने पकौड़े भी बनाना शुरू कर दिए। तो ये देखें जी, मैंने पकौड़ों बनाने के लिए पैन रखा चूल्हे पे और मैंने मशीन में डाले हुए थे कपड़े धुलने के लिए। तो इतने मशीन बंद हो गई, मैंने सोचा चले जी कपड़े भी निकाल लेती हूँ ताकि ये भी बाहर फैला दूँ। तो मैंने कपड़े जो मशीन से निकाल के टोकरी में डाले हैं। पता नहीं मुझे लगता है या सब लोगों को लगता है जैसे वीकेंड पे तो बहुत ही ज़्यादा काम होता है, ये भी कर लो वो भी कर लो, ऐसे मुझे लगता है जैसे वीकेंड पे कुछ ज़्यादा ही काम होता है। नहीं जी, यहाँ मैंने पकौड़े बनाए, हमने कढ़ी में खैर कम डाले, वैसे हमने ज़्यादा खा लिए। और ये बचपन में भी हम लोग करते थे, हमारी अम्मी पकौड़े बनाती थी, हम कहते थे हम पहले वैसे ही खाने के लिए दे दो। तो अब मुझे भी वही आदत है, मैं ख़ुद भी खा लेती हूँ, दूसरों को भी खिलाती हूँ कढ़ी में डालने से पहले ही, बाद में कढ़ी में डालती हूँ गर्मा गर्म निकाल के। खैर हमारी कढ़ी तो तकरीबन बन गई थी, हमने पकौड़े भी निकाल के डाल दिए। उसके बाद मैंने ज़ीरे का तड़का लगाया, इसको मैं हमेशा से ज़ीरे का तड़का लगाती हूँ, कभी कभार कड़ी पत्ता और सुरख मिर्चों का भी लगा लेती हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि वो बाद में निकाल ही देनी होती है, तो मैं सिर्फ ज़ीरे का ही लगाती हूँ ज़्यादातर।
मेरी ये आदत है जब मैं kitchen में आती हूँ तो मुझे लगता है kitchen में जितना भी काम है ना सारा एक ही दफ़ा ख़त्म कर लिया जाए, ताकि बाद में बार बार kitchen में ना आया जाए। तो मैं एक ही दफ़ा सारा काम ख़त्म करके kitchen साफ़ करके चली जाती हूँ kitchen से बाहर, यानी कि। तो उसके बाद फिर चाहे सारा दिन मुझे बहुत ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता kitchen का, यानी कि जो मेन काम होता है मैं एक ही दफ़ा कर लेती हूँ ना। तो इसीलिए मैंने जब कढ़ी बन गई तो मैंने सोचा अब रोटियाँ भी साथ में बना लेती हूँ, चाहे थोड़ी देर बाद ही खाना खाएंगे लेकिन रोटियाँ बना लेती हूँ। तो मैंने रोटियाँ भी साथ में ही बना ली। तो मैंने कैमरा जो है ना अपना ऊपर रखा था, तो इस वजह से बस इतना ही सही नज़र आ रहा है आपको। आप लोग सोच रहे होंगे इसने थंबनेल में लिखा था कि बहुत बुरा हुआ, चलिए मैं आप लोगों को भी बताती हूँ क्या हुआ। खाना खाने के बाद बच्चे कहते हैं हमने बाहर पार्क में जाना है खेलने, तो मैंने भी सोचा चले वीकेंड इन्हें ले जाती हूँ। तो ये लोग पार्क में गए खेलने के लिए। तो वहाँ पे खेलते खेलते मेरे बेटे ने जो किया, उसके बाद मेरी बेटी को चढ़ा उस पर गुस्सा। लेकिन खैर अब बताती हूँ उसने क्या किया। ये आपको मेरी बेटी नज़र आ रही होगी और नज़र भी आ रहा होगा ये कहाँ चढ़ी है। देखिए वहाँ से स्टार्ट हुई है और इसने जहाँ जहाँ मेरा कैमरा जा रहा है आपको नज़र आ रहा होगा, इसने वहाँ जहाँ पे कैमरा रुकेगा वहाँ एंड तक जाना था। और क्यों जाना था वो भी बताती हूँ मैं आपको। मेरे बेटे ने उसकी कोई चीज़ गिरा दी थी, क्या गिरा दी थी मैं आपको दिखाती हूँ जब वो उठा के लाएगी। तो मैंने उसको बोला कि अब छोड़ो, उसने गिरा दिया कोई बात नहीं, लेकिन उसने तो रोना शुरू कर दिया, भाई इसने मेरी क्यों गिराई ये चीज़, मैंने तो अब लेनी लेनी है। और वहाँ जाने का कोई रास्ता नहीं था, सिर्फ यही रास्ता था वाहिद जहाँ से वो जा सकती थी। तो फिर मैंने कहा चलो जी जाओ, अब मैं आप पे नज़र रखती हूँ और अल्लाह के हवाले आप। तो बेचारी चढ़ती चढ़ाती इतना रिस्क लेके एंड तक वहाँ पहुँच ही गई थी, डर भी रही थी क्योंकि वाकई था थोड़ा सा मुश्किल वहाँ तक जाना, लेकिन चली गई थी। डर भी रही थी और खुश भी हो रही थी, जैसे बच्चा एक्साइटेड होता है ना कि मैं इस रास्ते पे चल रहा हूँ, तो एक्साइटेड भी थी और डर भी रही थी कि कहीं मैं गिर ना जाऊँ। लेकिन मैं उसे कहती नहीं नहीं आप गिरोगी नहीं, मैं देख रही हूँ आपको ना, आप जाओ अब। तो ये देखें बेचारी फ़ाइनली पहुँच गई है। तकरीबन दस पंद्रह मिनट इसको वहाँ से वहाँ आने में लगे थे, तो लेकिन ये पहुँच गई थी। तो ये उठा कर के लिए आप लोगों को मैं भी ये भी दिखाती हूँ। ये देखें ये रस्सी है फैलाने वाली, तो ये घर से लाई थी फैलाने के लिए और इसके भाई ने फेंक दी थी नीचे। तो मैंने इसको बोला कि रहने दो, लेकिन इसने कहा नहीं जी मैंने तो लेनी ही लेनी है। तो ये वापस जाके उठा के लाई थी। फिर बच्चों ने थोड़ी देर पार्क में खेला, खेलने के बाद फिर हम लोगों ने वापसी की राह पकड़ी। तो वापसी पे हम लोग गए सुपर स्टोर पे, क्योंकि हमने वहाँ से कुछ घर की चीज़ें लेनी थी। तो हमने सोचा चलें वो भी लेके एक ही दफ़ा घर में जाते हैं। तो लेकिन बच्चे तो आपको पता है जो करते हैं। फ़िलहाल आप लोग इनको देख लीजिए क्या कर रहे हैं, स्पीडों में साइकिलें चला रहे हैं।
खैर सुपर मार्केट हमारे घर के रास्ते में थी तो हमें कोई स्पेशल नहीं जाना था। तो वहाँ जाके इन्होंने जो किया वो तो छोड़ ही दें। हमेशा की तरह इन्होंने इतना मुझे नर्वस किया कि मुझे समझ ही नहीं कि मैंने क्या लेना है और क्या नहीं लेना। तो जो मैं लेने आई थी शायद वो मैं सब कुछ नहीं ले पाई, और इन्होंने ये ले लो वो ले लो ये ले लो वो ले लो करके तो कुछ ना कुछ ले लिया। तो मुझे घर जाके इन पे गुस्सा भी चढ़ा कि जो मैं लेने की थी वो ले नहीं सकी तुम लोगों की वजह से। यहीं भी हमारा हुआ ये वीकेंड का vlog ख़त्म। हमने इस वीकेंड पे यही सब कुछ किया। अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में आके लाजमी बताइएगा कि आपको मेरा vlog कैसा लगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।